अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे कि अगर कोई नफ्सियात का, psychology का पेशा अपनाना चाहता है और उसमें स्पेशलाइजेशन करना चाहता है तो कौन कौन से शोबे हैं जिनको वो अपना सकता है। हमने अपनी लास्ट वीडियो में Clinical Psychology की बात की थी और एक Clinical Psychologist के लिए एक Clinical Psychologist की eligibility, उसकी duties और उसका मेथड ऑफ ट्रीटमेंट हम हम लोगों ने देखा था। आज हम बात करेंगे कि एक Educational psychologist क्या होता है। Educational psychology भी psychology की एक फ़ील्ड है, एक शोबा है और इसमें भी आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, एजुकेशन से रिलेटेड है, तो इसमें क्या करना पड़ता है इसकी Educational psychologist बनने के लिए, इसकी eligibility क्या होती है, इसकी अहलियत क्या होती है। Educational psychology में एमएससी या बीएस करने के बाद या फिर आप अप्लाइड psychology में बीएस करने के बाद अगर Educational psychology को एज अ कैरियर ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Educational psychology में एमफिल करना पड़ता है और उसके बाद पीएचडी करनी पड़ती है और फिर आप Educational psychologist बनकर Educational psychology में में ख़ुसूसी महारत हासिल कर सकते हैं। अब Educational psychologist क्या काम करते हैं? एक तलीमी पॉलिसी बनाने से लेकर इसके इम्प्लीमेंट तक हर जगह ये माहिरीन काम करते हैं और इनका अहम किरदार होता है। अब हम बात करते हैं कि Educational psychology का scope क्या है। Psychology की ये शाख जो है ये तालीम पर असरअंदाज़ होने वाले जो फैक्टर्स हैं, अवामिल हैं, उनका मुताला करने के साथ साथ एक तालिब इल्म की सलाहियतों और औसाफ़ का भी एक मुनज़्ज़म तरीके से मुताला करती है। लर्निंग के ऐसे तरीके सिखाए जाते हैं जो कि स्टूडेंट्स के एज और उनकी एबिलिटीज़ के मुताबिक हों। Educational psychology में तालीम तालीमी मेयार को बरूए कार लाते हुए स्टूडेंट्स के स्टूडेंट्स की लर्निंग का ख़याल रखा जाता है। उनकी शख्सियत को देखते हुए खेल कूद के अलावा उनकी दूसरी अहम गैर निसाबी सरगर्मियों का भी ख़याल रखा जाता है। इसके अलावा तालीमी नज़रियात, तलबा के मसाइल का मुताला करना, स्टूडेंट्स को क्लासरूम में कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं या उनको अपने निसाब में, अपने सिलेबस में किस किस तरह के मुश्किलात का सामना करना पड़ता है या उनका जो सिलेबस है वो उनके एज और उनके मेंटल एबिलिटीज़ के मुताबिक है भी या नहीं। एक Educational psychologist जो है वो सिलेबस को तैयार करते हुए अपने स्टूडेंट्स की मेंटल एबिलिटीज़ और उसकी एज को ध्यान में रखता है।
सिलेबस को तैयार करते वक्त या सिलेबस को देखते हुए एक तलीमी माहिर नफ्सियात ये भी ख्याल रखता है कि कौन सा सिलेबस पढ़ने से स्टूडेंट्स में कौन कौन सी तब्दीलियाँ पैदा होंगी। एक माहिर तलीमी नफ्सियात ये देखता है कि कौन सी एज में बच्चे को क्या सीखना चाहिए। एक नर्सरी के लेवल के बच्चे का सिलेबस क्या होना चाहिए, उसे क्या कुछ सीखना चाहिए, प्राइमरी की सतह तक बच्चे को क्या सीखना चाहिए और मैट्रिक की सतह तक बच्चे को किस तरह का सिलेबस दिया जाना चाहिए या वो उसे क्या सीखना चाहिए। ये सब कुछ जो है ये तलीमी माहिर नफ्सियात डिसाइड करते हैं और तय करते हैं और देखते हैं। उसके बाद इन्हीं माहिरीन की तजावीज़ के ऊपर यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में मज़ामीन के इंतख़ाब की चॉइसेस की जो सब्जेक्ट के चॉइसेस की जो सहूलत दी जाती है वो भी इन्हीं माहिरीन की तजावीज़ के मुताबिक दी जाती है, ताकि स्टूडेंट्स अपने इंटरेस्ट के मुताबिक अपने सब्जेक्ट को चूज़ कर सकें और अपनी तालीम को जारी रख सकें। अब मज़ामीन के अलावा तलीमी माहिर नफ्सियात क्या काम करते हैं कि ये कॉलेजेस, स्कूल और यूनिवर्सिटीज़ में उसातिज़ा और टीचर्स को उन नफ्सियाती असूलों और तरीक़ों से भी आगाह करते हैं जिनके मुताबिक इस तैयार करदा सिलेबस को पढ़ाया जाना चाहिए, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छे तरीके से लर्निंग करवा सकें। मसलन छोटे बच्चों को स्कूल लेवल पर तस्वीर के साथ सिखाना, उसके बाद कॉलेज में मल्टीमीडिया का यूज़ करना, इस तरह मुख्तलिफ़ किस्म के तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं बच्चों को ईज़िली जो सिलेबस है वो कवर करवाने के या लर्न करवाने के। इसके अलावा पढ़ाई के अमल के साथ साथ जो स्टूडेंट्स हैं उनकी असेसमेंट करना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि ये पता लगाया जा सके कि स्टूडेंट्स कितना लर्न कर रहे हैं। ये सब कुछ जो है ये भी एक Educational psychologist देखता है और इसके लिए वीकली, मंथली, एनुअल एग्ज़ाम्स का जो तरीक़ाकार रखा जाता है ये भी माहिरीन तालीमी नफ्सियात के तजावीज़ के मुताबिक होता है। और पेपर को तैयार करते वक्त जो एम सी क्यूज़ में चॉइसेस दी जाती हैं ये भी स्टूडेंट्स की सहूलत को मद्देनज़र रखते हुए दी जाती हैं। बच्चों में ज़हानत के मेयार यानी आई क्यू लेवल बच्चों का मुख्तलिफ़ होता है। कुछ बच्चे ज़्यादा ज़हीन होते हैं, कुछ कम ज़हीन होते हैं, कुछ ज़हीन फ़तीन होते हैं और कुछ बच्चे ज़हनी माज़ूरी का शिकार भी होते हैं जिनको हम स्पेशल बच्चे कहते हैं। उन बच्चों के लिए स्पेशल एजुकेशन सेंटर्स कायम किए जाते हैं या स्पेशल एजुकेशन स्कूल्स कायम किए जाते हैं जहाँ पे उनको लर्निंग करवाई जाती है और लर्निंग करवाने के ख़ुसूसी तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। और इन बच्चों की लर्निंग, इनकी एजुकेशन को हम लोग स्पेशल एजुकेशन भी कहते हैं।
और ये बच्चे जो जिस्मानी, ज़हनी माज़ूरी का शिकार हों या जिनका आईक्यू लेवल कम हो, उनको स्पेशल चाइल्ड भी कहा जाता है। ज़हनी और जिस्मानी कमज़ोरी या माज़ूरी के जो बच्चे होते हैं, उनके लिए अलहदा स्पेशल एजुकेशन स्कूल्स और सेंटर्स कायम किए जाते हैं। इसके अलावा जो बच्चे फ़तीन होते हैं, उनके लिए भी आम बच्चों की निस्बत अलहदा सिलेबस तैयार किया जाता है, उनको अलग तालीम और सहूलियात दी जाती है। असातिज़ा के मसाइल को हल करना भी एक तालीमी माहिर नफ्सियात की duties में शामिल है। एक Educational psychologist ना सिर्फ स्टूडेंट्स के मसाइल को और सिलेबस को मद्देनज़र रखता है, बल्कि वो असातिज़ा और टीचर्स को जो मस, जो मसाइल दरपेश होते हैं उनको भी हल करता है। एक टीचर को किस तरह अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहिए, क्लासरूम का माहौल किस तरह बेहतर हो सकता है, अपने स्टूडेंट्स के साथ अहसन तरीके से कम्युनिकेट किस तरह करना है, ये सारा कुछ एक Educational psychologist ट्रेनिंग के दौरान टीचर्स को सिखाता है। इसके अलावा टीचर्स की इखलाकी रवायात, उनकी वैल्यूज़, उनकी सहूलियात, सैलरी वगैरह का हर किस्म का ख़याल रखा जाता है। असातिज़ा को ट्रेनिंग, सेमिनार्स और वर्कशॉप करवाए जाते हैं और उनमें उनको सिखाया जाता है कि स्टूडेंट्स को लर्निंग के साथ साथ, तालीम के साथ साथ उनके सिलेबस में हम निसाबी सरगर्मियों को भी फ़रोग़ दिया जाना चाहिए। इसके अलावा एक Educational psychologist जो होता है, ये हर वक्त रिसर्च में लगे रहते हैं कि स्टूडेंट्स के लिए कौन सा तालीम का तरीका उसके लिए बेनिफिशियल हो सकता है, मुफीद हो सकता है, या उस की ट्रेनिंग किस तरीके से की जा सकती है, या फिर कौन सी हम निसाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो बच्चों की लर्निंग के लिए मुफीद साबित हो सकती हैं। बच्चों में पढ़ाई की लगन और दिलचस्पी किस तरह पैदा की जा सकती है। इसी तरह असातिज़ा और तलबा जो होते हैं उनमें अच्छे तरीके से कम्युनिकेट करने और उनकी तख्लीकी सरगर्मियों में उनकी क्रिएटिव एक्टिविटीज़ को बरूए कार लाने में जो Educational psychologist होता है, यह हर वक्त रिसर्च में लगे रहते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।